तनुच पुनिया ने नमांकन के दाखिल बारबंकी से दूसरी बार जुनावी मैदान में यहां दस साल से बीजेपी का रहा कबजा बारबंकी लोकसवा सीट से इंडिया गडबंदन के उमीदवार तनुच पुनिया ने बुधवार को नमांकन दाखिल कर दिया इस दोरान अवाब गंच विधान सभा से वर्तमान विधायक सुरिश यादव अपूर्व सांसत पी एल पुनिया मौजूद रहे बारबंकी में पांचवे चरण में 20 मैं को मद्दान होगा 2019 लोगसभा चुनाव हारने के बाद पार्टी ने एक बार फिर से तनुच पुनिया को प्रत्याशी बनाया है बारबंकी लोगसभा सीट बीते 10 सालों से बीजेपी के कब्जे में है नमांकन दाखिल करने के बाद तनुच पुन्यानी बीचेपी पर जोरदार हमला किया उन्होंने कहा भारतिय जनता पार्टी डराने धमकाने की राजनीती कर रही है नमांकन करने बुल्डोजर लेकर आती है आम जनता को डरा रही है और हम सम्विधान को बचाने के लड़ाई लड़ रहे है सम्विधान राज से चलेगा, बुल्डोजर से नहीं चलेगा देखिए आज नमांकन हुआ है इंडिया गडबंधन का यहाँ पर आज मैंने इंडिया गडबंधन की तरफ से आज नमांकन किया है और यह बहुत महत्वपोड इसलिए है क्योंकि आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से बार-बार सरकार ने सम्विधान पर हमारे हमला किया है हमारे लोगतंतर पर हमला किया है और यह लगाता तनुझ पुनिया दूसरी बार चुनावी मैदान में है नमांकन दाखिल करने के बाद तनुझ पुनिया ने मीडिया से बाचीत ने कहा कि भाजपा सम्विधान बिरोधी है हमारी लडाए तनुझ पुनिया ने कहा कि पिछले चुनाव में भारतिय जंता पार्टी के जूत के जाल में लोग फ़स गह थे इस बार लोग जागरुख हो गए हैं, हमारे साथ समाजवाधी पार्टी के वर्तमान, विधायक सुरीश यादव और पूर्व सांसत साथ में हैं, इस बार हम लोग कड़ी टकर देंगे जोगतंत्र पे हमला किया है और यह लगातार जन्ता के विरोधी काम कर रहे हैं, तो हमारा लक्ष है अब इस सरकार को हटाना है, क्योंकि हमको देश को बचाना है और इस सम्विधान को बचाने की यह पूरी लड़ाई आज चल नहीं है, और हम सम्विधान को खतम नहीं होने हमएं स边देगे और इस सम्मिधान जैसा है, जैसना हमें बाबा साब ने दिया है, जैसा हमारे उर्खों ने इसके लड़ाई लड़िए है देश के आजादी की लड़ा य की लड़ाई थी इस ही आजादी की लड़ाई थी हमारी विचार वेắn को जैंहांस अधिकार मिले हैं उन सारी की लड़ाई जारी रहेगी और इस सम्मिधान के लिए हमेशे आम खड़ेगी बहुत चांदिपूरु रग्ण से आपने आज नामा में देखे आज देखे जनता जो है वो आज इंडिया गटबंदन के साथ है अल्ला मचाने से जादा ओगा नहीं आपने जैसे देखा उनके नावंकर ने पूरा शहर जाम हो गया था कई जगे से लोगों के सामने ले रोट जाम हो गएथी कई लोहों की वा कि मरीज हश्पताल नहीं पहुँँच पा रहे है उपर से उन्होंने अपना गुंडा राज भी दिखा दिया, यहां बुल्डोजर बुला करके उसे फूल माला चड़ाई है, फूजा हुजा करी है, तो वो भी एक तरह से सम्विधान के खिलाफ है, गहर सम्विधानिक है कि आप किसी का घर गिरात होगे, तो सीधे सीधे जनत को धमकी दी जा रही, कि हमारा साथ दो नहीं तो तुम्हारे घर पर बुल्डोजर चलेगा, तो यह भी हम मैसे देना चाहरे थे, कि हम जो है, जितना हमारा कार्दे होगा, वो सब नियम कानून के अनुसार होगा, सम्विधान के अनुसार होगा.